हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel SSC exam preparation में। आज इस वीडियो में हम आज यानी कि 5 अगस्त 2017 को पूछे गए मैथ्स के questions को डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा मैथ्स का जो सबसे first क्वेश्चन पूछा गया था वो था सिंपल इंटरेस्ट से। ये क्वेश्चन हमारा था कि अगर आपका दिया हुआ था आपको क्वेश्चन में क्या, तो दर दिया हुआ था आपका फाइव परसेंट और क्या दिया हुआ था आपका, दिया हुआ था मूलधन यानी कि प्रिंसिपल और इंटरेस्ट में डिफरेंस दिया, दे दिया था ढाई सौ रुपये, ढाई सौ रुपये आपको दे के रखा था और आपका समय दे दिया था कितना, तो पंद्रह साल। तो अब हमसे पूछ रहा था कि उसका मूलधन कितना होगा, तो हम इसे कैसे निकालेंगे। तो हम इस तरह के क्वेश्चन में करते क्या है, रेट हमारा फाइव परसेंट है, उसे हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले उसे हम बदल लेंगे फ्रैक्शन में। तो ये हमारा हो गया फ्रैक्शन में कितना, वन ट्वेंटी। उसके बाद हमारा, उसके बाद हम क्या करते हैं, जो हमारे नीचे यानी कि डिनोमिनेटर में होते हैं उसे हम प्रिंसिपल मान लेते हैं। तो हमारा प्रिंसिपल हो गया ट्वेंटी यूनिट और टाइम हमारा दे रखा है पंद्रह ईयर्स, तो इंटरेस्ट इन फिफ्टीन ईयर्स हमारा कितना हो जाएगा, तो अगर हमारा प्रिंसिपल ट्वेंटी हो तो फिफ्टीन ईयर्स में प्रिंसिपल ट्वेंटी और इंटरेस्ट है हमारा वन, तो फिफ्टीन ईयर्स में इंटरेस्ट कितना हो गया, तो वन इंटू फिफ्टीन, तो हमारा इंटरेस्ट आ गया फिफ्टीन यूनिट। अगर हम डिफरेंस की बात करें तो हमारे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट में डिफरेंस कितने का हो गया, तो फाइव यूनिट्स का, बट हमारा दे रखा है डिफरेंस कितने का, तो टू हंड्रेड फिफ्टी का, यानी कि फाइव यूनिट हमारे बराबर है किसके, तो टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के। तब हमसे पूछ रहा है कि अब प्रिंसिपल, तो अगर फाइव यूनिट टू हंड्रेड फिफ्टी के बराबर हो तो ट्वेंटी यूनिट किसके बराबर हो जाएंगे, तो ट्वेंटी यूनिट बराबर होगा हमारा R S two hundred fifty multiply by twenty divided by five. इस तरह से हमारा प्रिंसिपल आ गया आर एस वन थाउजेंड। नेक्स्ट इसी तरह से हम बात करें तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दिया था वो था आपका टाइम एंड वर्क से रिलेटेड। कह रहा था कि पी जो है कोई काम को कितने दिनों में करता है, तो ट्वेंटी डेज में करता है, और क्यू उसी काम को करता है कितने दिनों में, तो ट्वेंटी फोर डेज में। और दे रखा था आपको कि आर उस काम को कितने दिनों में करता है, तो थर्टी डेज में। तो हमसे पूछ रहा है कि क्यू और आर दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में कर सकते हैं। तो हम इसमें क्या करेंगे, सीधे हम पी क्यू आर तीनों को हमें देखने का कोई ज़रूरत नहीं है, बिकॉज हमसे क्यू और आर का पूछ रहा है। तो क्यू अगर किसी काम को चौबीस दिन में करे, आर उसी काम को तीस दिन में करे, तो हमने आपको टाइम एंड वर्क का, अगर हम आप हमारे पिछला वीडियोस देखें तो उसमें हम आपको बताए थे टाइम एंड वर्क का सबसे पहला फंडा हमने क्या बताया था, एलसीएम लेना। पी क्यू करता है चौबीस दिन में, आर करता है तीस दिन में, तो दोनों का एलसीएम कितना हो गया, तो वन ट्वेंटी। इसके बाद हम इसे एलिगेट करेंगे, तो एलिगेट करके हमारा आया फाइव और फोर, यानी कि हमारा क्या आ गया कि क्यू जो है एक दिन में फाइव यूनिट वर्क करता है और आर एक दिन में फोर यूनिट वर्क करता है, तो दोनों मिलकर एक दिन में कितने यूनिट वर्क करेंगे, यानी कि क्यू प्लस आर का वन डे वर्क हमारा कितना हो जाएगा, तो वन डे वर्क हो जाएगा फाइव प्लस फोर यानी कि नाइन यूनिट। तो अगर क्यू और आर दोनों मिलकर एक दिन में नौ यूनिट वर्क करता है और हमारे पास टोटल वर्क था वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो क्यू और आर का हमारा कितने दिनों में काम को ख़त्म कर सकते हैं एक साथ, तो 120 डिवाइडेड बाई 9। इस तरह से अगर हम इसे कैलकुलेट करें तो ये हमारा 13 पॉइंट समथिंग कर आ जाएगा, 13.3 समथिंग आ जाएगा, यानी कि हम इसे अप्रॉक्स कहें तो 14 डेज में काम को कंप्लीट कर देगा। नेक्स्ट हम इसके questions देखें तो नेक्स्ट हमारा था ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड questions था। कह रहा था हमें cos square theta minus sine theta equal to one by four, ये आपको दे के रखा था। तो अगर हम देखें तो cos square theta minus sine theta equal to one by four है, तो हम इसे सॉल्व करके देखें तो one minus sine square theta minus sine theta equal to one by four हो गया। तो हमारा आ गया sine square theta plus sine theta equal to क्या आ गया, तो अगर हम यहाँ से माइनस को कॉमन भी ले लें तो ये हमारा क्या बच जाता है, sine square theta plus sine theta equal to हमारा आ जाएगा वन बाई फोर इधर गया, साइन स्क्वायर थीटा ये सब इधर आ गया, तो one minus one by four यानी कि थ्री बाई फोर। तो अब हम कह सकते हैं sine square theta plus sine theta minus three by four equal to zero, इतना आपका आ गया। अब ऑप्शंस आपके चार थे, उसमें से आपको चूज करना था कि कौन सा ऑप्शन है जो इससे सपोर्टिव है। नेक्स्ट था हमारा जो क्वेश्चन वो ज्योमेट्री से रिलेटेड था। आपको एक ट्रायंगल दे रखा था, इस तरह से आपका एक ट्रायंगल दे रखा था। इस ट्रायंगल में अगर बोला जाए तो यहाँ से हमारा बीच से एक रेखा खींचा था, फिर यहाँ से इस तरह से खींचा था, ये आपका 90 डिग्री बोल के रखा था और ये एंगल आपको 54 डिग्री दे के रखा है, ये एंगल आपको 46, इस एंगल का वैल्यू आपको 46 दे रखा था, इसका वैल्यू आपको x दे रखा है, इसका वैल्यू y। तो अब हमसे पूछ रहा था x एंड y का वैल्यू, तो x की वैल्यू की बात करें तो अगर हम देखें तो ये हमारा एक ट्रायंगल है, तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो हम जानते हैं एक ट्रायंगल में सारे एंगल्स का वैल्यू 180 होता है, तो x का वैल्यू हो गया 180 माइनस 54 प्लस 46, तो ये हमारा कितना आ गया, तो 80 डिग्री x का वैल्यू आपका आ गया। और ये आपका एक ही रेखाखंड पर खींचे गए कोण है, तो एक ही रेखाखंड पर जितने भी कोण खींचे जाते हैं वो कितने होते हैं, तो 180 डिग्री। तो यहाँ पे हमारा आ गया x plus y equal to one eighty। अब x का वैल्यू आपको दे रखा है 80, तो y का वैल्यू कितना हो गया, तो 100, यानी कि y हमारा आ गया 100। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन की आप अगर बात की जाए तो वो हमारा मेंसुरेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपको दे रखा है कि कोई स्फेयर है, कोई क्या है तो स्फेयर, उसके डायमीटर आपको दे रखे थे, डायमीटर आपका दे रखा है कितना, तो 17.5 सेंटीमीटर। और कह रहे हैं कि अगर डायमीटर चेंज हो जाए, डायमीटर चेंज होके आर बाई टू हो जाए, यानी कि अपने त्रिज्या की आधी हो जाए, तब उसके सरफेस एरिया में सरफेस एरिया के परसेंटेज में कितने का चेंज होगा, ये हमसे पूछ रहा था। अगर डायमीटर चेंज होकर आर बाई टू हो जाए तो। तो हम इसमें क्या करेंगे, हम हम इसमें 17.5 को नेग्लेक्ट करके चलना है, कुछ भी नहीं समझना है। तो अगर हमारा डायमीटर की बात किया जाए तो अगर हमारा डायमीटर वही रह गया तो हमारा रेडियस कितना हो जाएगा, तो आर। तो इस तरह से अगर इस तरह के कंडीशन हो तब हमारा first first हमारा सरफेस एरिया की बात की जाए तो first सरफेस एरिया हमारा हो गया फोर पाई आर स्क्वायर. और अगर second surface area after change हमारा क्या हो जाएगा, तो हमारा हो जाएगा four pi r by two का होल स्क्वायर। तो ये हमारा हो गया four by four pi r by two का होल स्क्वायर। तो ये हमारा क्या आ गया, तो four pi r square by four यानी कि पाई आर स्क्वायर. सॉरी ये डायमीटर नहीं, ये हमारा बोल रहा था रेडियस अगर अपनी आधी हो जाए तब। रेडियस अगर अपनी आधी हो गई तो इसका सरफेस हो गया four four pi r by two का होल स्क्वायर। तब हमारा सेकेंड सरफेस आ गया पाई आर स्क्वायर. तो हमसे पूछ रहा था सरफेस एरिया के परसेंटेज चेंज। तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो सरफेस एरिया में चेंज कितना हो गया, तो थ्री पाई आर स्क्वायर. और पहले से हमारा सरफेस एरिया था फोर पाई आर स्क्वायर, तो सरफेस एरिया में परसेंटेज चेंज कितना हो गया, तो थ्री बाई फोर, और ये हमारा हो गया ट्वेंटी फाइव यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आपका ट्रिगोनोमेट्री से रिलेटेड क्वेश्चन था। ये हमारा बोल रहा है वन बाई कॉसेक थीटा, आपका पूछ रहा है one by cosec theta plus cot theta equal to what. तो हम इसमें क्या करेंगे, सबसे इजी वे हमारा क्या है कि हम सारे को cos theta and sine theta में चेंज कर देंगे। तो ये हमारा क्या हो गया, तो one by one divided by sine theta cosec theta का वैल्यू होता है one by sine theta plus cot theta का वैल्यू होता है cos theta by sine theta. तब इसका वैल्यू हमारा आ गया कितना, तो sine theta divided by one plus cos theta. यहाँ से एलसीएम लेंगे तो हमारा साइन थीटा ऊपर चला जाएगा, तो इस तरह से हमारा आ गया sine theta divided by one plus cos theta. आपका क्वेश्चन था इसका होल स्क्वायर, तो ये हमारा आ जाएगा होल स्क्वायर, तो हमारा हो गया sine theta divided by one plus cos theta का होल स्क्वायर। इसके बाद आपको बाई ऑप्शन चेक करने की इसमें हमारा कौन सा सपोर्टिव है। नेक्स्ट हम देखें तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था अलजेब्रा से रिलेटेड था। आपको दे रखा था y equal to two x divided by x plus one, तब आपसे पूछ रहा था one divided by y plus one plus two y divided by y square minus one equal to what. तो ये भी आपका अलजेब्रा से रिलेटेड क्वेश्चन था, इसे भी आपको बाई ऑप्शन सॉल्व करने थे। तो आज के लिए बस इतना ही। आगे के questions के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। आगे के questions जैसे ही हमारे पास आएंगे तो जल्द ही वो भी उपलब्ध करवा दी जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। प्लीज़ जिन लोगों जो लोग हमारे चैनल में नए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Then bye and.